आज की इस वीडियो में हम लोग माइग्रेशन थ्योरीज का दूसरा वीडियो डिस्कस करने वाले हैं, जो है Gravity model of Migration. पहले वीडियो में माइग्रेशन थ्योरीज में हम लोग रेवेस्टियन का लॉ ऑफ माइग्रेशन डिस्कस किए थे। उसमें हम लोग देखे थे कि रेवेस्टियन जो फर्स्ट बंदे थे जो माइग्रेशन को कोडिफाई करने की कोशिश किया 1885 में। उन्होंने तीन फैक्टर के बेसिस में नाइन जनरल स्टेटमेंट दिए थे। तीन फैक्टर क्या थे? मोटिव, डिस्टेंस और तीसरा माइग्रेशन कंपोजिशन। उसके बेसिस में नाइन जनरल स्टेटमेंट दिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग माइग्रेशन थ्योरी का जो दूसरा थ्योरीज है Gravity model of Migration, उसको यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। तो Gravity of model of Migration किसके द्वारा डेवलप किया गया था? विलियम जे रेली द्वारा डेवलप किया गया था इन 1931 में। और इस मॉडल का जो बेसिस है न्यूटन का ग्रेविटेशनल फोर्स है। न्यूटन के ग्रेविटेशनल फोर्स आपको पता होगा G equal to M one into M two divide by R square, यानी कि जो बॉडी के मासेस हैं एम वन और एम टू और इसके बीच की डिस्टेंस are, तो जो ग्रेविटेशनल फोर्स होंगे दो बॉडी के बीच में उस एम वन एम टू के प्रोपोर्शनल होंगे और आर स्क्वायर के डिसप्रोपोर्शनल होंगे। तो वैसे ही विलियम जे रेली ने ग्रेविटेशनल फोर्स का जो माइग्रेशन का फॉर्मूला दिया वो दिया P one into P two divide by R square. P one यहाँ पे क्या है? पॉपुलेशन ऑफ फर्स्ट सिटी, दूसरा क्या है P two population of other city, यानी कि सोर्स और आपको पता होगा माइग्रेशन होती है सोर्स से डेस्टिनेशन होती है। तो एक सिटी का जो पॉपुलेशन है सोर्स और दूसरा का पी टू, तो सोर्स और डेस्टिनेशन के जो पॉपुलेशन होंगे उसके प्रोपोर्शनल होंगे, यानी कि जो बड़ी सिटी होंगी वहाँ पे ज़्यादा माइग्रेशन होंगे क्योंकि वहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, और छोटी सिटी होगी उसके पॉपुलेशन कम होंगे तो माइग्रेशन कम होंगे, वहाँ पे इन माइग्रेशन कम होगा। और जो डिस्टेंस है उसका भी डिसप्रोपोर्शनल होता है, यानी कि दो सिटी के बीच का डिस्टेंस यदि ज़्यादा होगा तो माइग्रेशन कम होंगे, यदि दो सिटी क्लोजर होंगे तो माइग्रेशन ज़्यादा होगा। तो Gravity model of Migration और फॉर्मूला देख सकते हो, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है यानी कितनी नंबर ऑफ माइग्रेशन होंगे P one into P two divide by R square. यहाँ पी एफ क्या है? माइग्रेशन फोर्स है। पी वन क्या है? पॉपुलेशन ऑफ प्लेस वन और पॉपुलेशन ऑफ सिटीज टू, फिर आर यहाँ डिस्टेंस ऑफ टू प्लेस हो गया। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए कोई भी थ्योरी डेवलप किया जाता है तो उसके बेसिक एजम्पशन होते हैं। तो बेसिक एजम्पशन क्या माना गया कि यूनिफॉर्म टोपोग्राफी हो, होनी चाहिए, यानी कि जो मॉडल तभी ट्रू होगा जब जो पूरा जो आ, अपना सरफेस है वो क्या होगा, सेम, या तो माउंटेनियंस होगा या तो प्लेन होगा, यानी कि यूनिफॉर्म टोपोग्राफी होगा वहाँ पे। और जो यहाँ पे कोई दो सिटी के बीच में ह्यूमन मेड बैरियर नहीं होनी चाहिए, यानी मान लो यहाँ पे दीवार नहीं खड़ा होनी चाहिए। जैसे मान लो आ, आप इंडिया और पाकिस्तान के बीच में दीवार खड़ा कर दोगे, डिस्टेंस कम होंगी फिर भी ट्रेवल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर दीवार है, तो ह्यूमन मेड बैरियर नहीं होनी चाहिए, यूनिफॉर्म टोपोग्राफी होनी चाहिए। ये है बेसिक एजम्पशन Gravity मॉडल की। अब देखो कि Gravity मॉडल का मेजर जो वेरिएबल है वो है डिस्टेंस और पॉपुलेशन साइज, क्योंकि फार्मूला में आपको सीधा सीधा मिल रहा होगा कि जो डिस्टेंस है उसके डिसप्रोपोर्शनल होता है या डिस्टेंस का स्क्वायर होता है और पॉपुलेशन साइज का मल्टीप्ली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो मेजर वेरिएबल डिस्टेंस है और पॉपुलेशन साइज है। तो अब देखते हैं इसके जनरलाइज स्टेटमेंट Gravity मॉडल क्या बोलती है। तो Gravity मॉडल बोलती है कि यदि दो लार्जर सिटी है, यहाँ पे दो लार्जर सिटी है, उसका माइग्रेशन बहुत ज़्यादा होगा as compare to smaller city, क्योंकि पॉपुलेशन इनकी कम होंगी तो माइग्रेशन भी कम होगा। और यहाँ पे क्या है, लार्जर जो सिटी है, लार्जर सिटी ज़्यादा इन माइग्रेशन ज़्यादा होगा, ठीक है। लार्जर सिटी अट्रैक्ट ज़्यादा करेंगी पीपल का भी, गुड्स का भी, नॉलेज का भी, टैलेंट का भी और कैपिटल then smaller palace, क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। फार्मूला आप देख सकते हो, ठीक है। तो लार्जर सिटी ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी पीपल का भी, गुड्स का भी, नॉलेज का भी as compare to smaller city. और जो माइग्रेशन होगी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी डिस्टेंस का, ठीक है। तो आप देखते हैं इसका सपोर्टिंग एग्जाम्पल कि माइग्रेशन थ्योरी के कैसे सपोर्टिंग एग्जाम्पल देखें, फिर अपोजिंग एग्जाम्पल भी देखेंगे। तो सपोर्टिंग एग्जाम्पल में क्या है, लार्जर आप देखोगे लार्जर इंटरेक्शन आपको देखने को मिलेंगे दिल्ली और मुंबई में एज कंपेयर टू दिल्ली और लखनऊ। मान लो ये दिल्ली है, ये मुंबई है, तो मुंबई और दिल्ली के बीच में जो माइग्रेशन होगी वो बहुत ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू दिल्ली और लखनऊ, क्योंकि लखनऊ छोटी सिटी है और दिल्ली बड़ी सिटी है, लेकिन यहाँ पे पॉपुलेशन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कम मिलेंगे एज कंपेयर टू मुंबई का पॉपुलेशन और दिल्ली का पॉपुलेशन मल्टीप्लाई करोगे ज़्यादा मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा माइग्रेशन मिलेंगे दिल्ली और मुंबई में और दिल्ली टू लखनऊ कम मिलेंगे। तो आप देखोगे Gravity मॉडल यहाँ पर ट्रू होता हुआ दिखता है, ठीक है। दूसरा आप सपोर्टिंग एग्जाम्पल देख सकते हो कि इन माइग्रेशन मुंबई में ज़्यादा हो, होती है एज कंपेयर टू लखनऊ, क्योंकि मुंबई का जो पॉपुलेशन साइज है बहुत ज़्यादा है। तो Gravity मॉडल क्या बोलता है कि लार्जर जो पॉपुलेशन, लार्जर, लार्जर जो सिटीज होती हैं वहाँ पे क्या ज़्यादा अट्रैक्ट करती है ह्यूमन का, टैलेंट का, कैपिटल का और, और भी नॉलेज का, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मुंबई में इन माइग्रेशन ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू लखनऊ, क्योंकि लखनऊ में पॉपुलेशन साइज भी छोटी है और छोटी आ, सिटी है, ठीक है। तो सपोर्टिंग एग्जाम्पल दो यहाँ पे दिया गया और आप ऐसे और आप सोच सकते हो, ठीक है। अपोजिंग एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि इंडिया और चाइना के कम, देखो इंडिया और चाइना के पॉपुलेशन साइज बहुत ज़्यादा है और मान लो यहाँ पे इंडिया है, यहाँ पे चाइना है और इंडिया और यूएसए, यूएसए की पॉपुलेशन साइज कम है, लेकिन आप देखोगे इंडिया यूएसए में माइग्रेशन बहुत ज़्यादा होती है, यानी इंडियंस यूएसए में ज़्यादा जाना प्रेफर करते हैं एज कंपेयर टू इंडिया और चाइना में, ठीक है, इंडिया से चाइना में। जबकि फैक्ट देखोगे तो इंडिया और चाइना के पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और डिस्टेंस भी कम है। तो यहाँ पे जैसे Gravity मॉडल कायदे से यदि ट्रू होता है हंड्रेड परसेंट तो इंडिया और चाइना के बीच में माइग्रेशन ज़्यादा होनी चाहिए as as compare to India और यूएसए का, लेकिन ऐसा नहीं होता ट्रूली, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे Gravity मॉडल फेल होता हुआ दिखता है। यहाँ पे कुछ डेटा मैं दे दे रखा हूँ कि जो इंडिया का पॉपुलेशन है 134 करोड़ के आसपास है अभी फ़िलहाल, और चाइना का पॉपुलेशन 140 करोड़ के आसपास है, 2019 का डेटा है या 2018 का डेटा है, ठीक है। लेकिन यूएसए का पॉपुलेशन 33 करोड़ है। तो यहाँ पे क्या आपको Gravity मॉडल के अकॉर्डिंग इंडिया और चाइना के बीच माइग्रेशन ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। और डिस्टेंस भी आप देखोगे इंडिया और चाइना का कितना है, तीन हज़ार किलोमीटर, जबकि इंडिया और यूएसए का डिस्टेंस है साढ़े तेरह हज़ार किलोमीटर। यहाँ मिड डिस्टेंस की बात की जा रही है, यानी दिल्ली टू बीजिंग ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे Gravity मॉडल फेल हो, होता दिखता है। तो ये रहा अपोजिंग एग्जाम्पल। अब इसको क्रिटिसिज्म में देख सकते हैं। क्रिटिसिज्म में आप देखोगे कि जो बेसिक एजम्पशन लिए गए थे Gravity मॉडल के, यूनिफॉर्म टोपोग्राफी होनी चाहिए, एक्चुअली ऐसा पॉसिबल नहीं है, यूनिफॉर्म टोपोग्राफी पॉसिबल नहीं है। और दूसरा क्रिटिसिज्म में देख सकते हो कि टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट इतना ज़्यादा हो गया है आ, कि आप मान लो डिस्टेंस यहाँ दस किलोमीटर है, लेकिन आप यहाँ पे बस से चल रहे हो, और डिस्टेंस यहाँ पे हज़ार किलोमीटर है, लेकिन आप चल रहे हो यहाँ पे फ्लाइट से चल रहे हो, तो क्या होगा कि जल्दी यहाँ पे पहुँच जाओगे, फ्लाइट से जाओगे तो जल्दी पहुँचोगे, टाइम टेकिंग कम होगा, तो आप यहाँ पे माइग्रेशन ज़्यादा देख सकते हो। तो क्या टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट से चलते जो ट्रांस ट्रांसपोर्ट सेक्टर में जो टेक्नोलॉजी एडवांस हुआ उसको कंसिडरेशन नहीं किया है Gravity मॉडल ने, सिर्फ डिस्टेंस को कवर किया है, ठीक है। अब देखो कनेक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। जैसे इंडिया और चाइना के बीच में कनेक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है, जबकि डिस्टेंस कम है, इसलिए माइग्रेशन कम होता देख, देखेंगे। लेकिन इंडिया और यूएसए के बीच में कनेक्टिविटी अच्छी है, इंडिया या यूरोप के बीच में कनेक्टिविटी अच्छी है, इसलिए माइग्रेशन ज़्यादा होते देखते हैं, जबकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो ये सारे क्रिटिसिज्म आप देख सकते हो, ठीक है। तो Gravity मॉडल में I think बस इतना ही। यदि कुछ टॉपिक छूट गया हो तो आप कमेंट कर, आ, इसमें कुछ टॉपिक आप सोच रहे हो Gravity मॉडल में कुछ एडिशन करना चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you for watching. I hope आपको कुछ यहाँ नया सीखने को मिला होगा। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.